नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, militarynursingservice के BSc nursing entrance examination से रिलेटेड आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है। मैंने ऑलरेडी आपके जो जीके का पोर्शन है 50 मार्क्स का आपका, तो उसके ऑलरेडी काफ़ी सारे वीडियोस आपको उपलब्ध करवा रखे हैं, चाहे आपके करंट से रिलेटेड हो या स्टैटिक जीके का पोर्शन हो, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए। साथ ही आपके पैरेलल पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट कर दी गई है, तो आप ये ज़रूर अवेल करें। साथ ही कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं, कितने इनकरेक्ट हुए हैं। और दोस्तों, आप अपनी प्रिपरेशन के साथ में ही पर डे का आप एक मॉक टेस्ट पेपर ज़रूर अवेल करें, वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया गया है, तो आप वो मॉक टेस्ट पेपर ज़रूर अवेल करें। अभी आपके लिए 5 सेट पेपर हैं, वो आपके लिए क्रिएट किया गया है। इस जैसे जैसे आपका टाइम निकलता रहेगा वैसे ही आपको अदर जो मॉक टेस्ट पेपर हैं वो भी अवेलेबल करवा दिए जाएंगे, तो ये आपकी प्रिपरेशन में काफ़ी यूजफुल रहेंगे। मॉक टेस्ट पेपर देने से दोस्तों एक तो आप अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस को जान सकते हैं, साथ ही आपका स्कोर कितना हो रहा है, कौन सा पोर्शन वीक है आपका, तो उस पर आप अच्छे से फोकस कर सकते हैं। साथ ही आपको पेपर पैटर्न का भी पता चलता है कि किस तरीके का क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आप अपनी प्रिपरेशन के साथ में आप जितना थ्योरी पे फोकस कर रहे हैं उससे 2 गुना या 3 गुना ज़्यादा आप मॉक टेस्ट पेपर पर ज़रूर अवेल करें। आपको कहीं से भी मॉक टेस्ट पेपर मिले, आप उनको पर डे का एक मिनिमम आपको देना ही है। अगर आप 2 पर डे के 2 मॉक टेस्ट पेपर देते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा और आप अपनी प्रिपरेशन को ज़्यादा से ज़्यादा समझ सकते हैं। तो दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है ये आपके 5 सेट मॉक टेस्ट पेपर का जो आपके कंप्लीट सिलेबस बेस्ड है, और इसमें एक्सप्लेनेशन के साथ में आप जैसे ही अपने मॉक टेस्ट पेपर को कंप्लीट करेंगे तो आप जान सकते हैं कि आपका स्कोर कितना हुआ है। साथ ही हर एक क्वेश्चन का आपको डिटेल आंसर सोल्यूशन एक्सप्लेनेशन के साथ में भी दिया गया है। अवेल करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा, इसमें आपको बाय now पे क्लिक करना है। आप जैसे ही बाय now पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। इसमें अपना नाम फिल करना है, अपनी एक्टिव ईमेल आईडी फिल करनी है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, PhonePe, Paytm, debit card, credit card, जो भी मोड हो उसे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से फाइल डाउनलोड नहीं कर पाते तो जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे फिल की है, एक्टिव ईमेल आईडी, इस पर भी आपको एक डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। और उस फाइल में आपको कंप्लीट जो जितने भी मॉक टेस्ट पेपर है उनके सभी के लिंक दिए गए हैं, आप लिंक पे क्लिक करके अपने मॉक टेस्ट पेपर को अवेल कर सकते हैं, या जो लिंक दिया गया उसको ब्राउजर में पेस्ट करके भी अपना मॉक टेस्ट पेपर है उसे स्टार्ट कर सकते हैं। और दोस्तों, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। और MNS 2022 की प्रिपरेशन करने वाले कैंडिडेट के लिए एक सेपरेट टेलीग्राम ग्रुप बना रखा है, तो अगर आप वो ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे I want to join MNS लिख के मैसेज कीजिए, आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन। आप आंसर देने की ज़रूर कोशिश करें, चाहे आपको आए या नहीं आए, और कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हुए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका, which of the following is a large blood vessels that carries blood away from the heart. तो आपकी इसमें ऑप्शन ए है वेन, आर्टरी, कैपिलरी या नर्व। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपकी आर्टरी, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर इसका एक्सप्लेनेशन आप देखिए यहाँ पे, तो the pulmonary artery carries blood from the right side of the heart to the to pick up a fresh supply of oxygen. तो आपकी आर्टरी है एक ब्लड वेसल जो ब्लड को हार्ट से लेके जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is not member of vitamin B complex. तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का मेंबर कौन सा नहीं है? थाइमिन नहीं है, ऑप्शन ए है, या राइबोफ्लेविन नहीं है, फोलिक एसिड नहीं है, या एस्कॉर्बिक एसिड नहीं है। तो दिए गए ऑप्शन है यहाँ पे, आप आंसर देने की जरूर कोशिश करें। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ascorbic acid. Option number D correct answer होगा। तो इसका एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके भी आप इसका एक्सप्लेनेशन है वो अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ दिया गया है आपका vitamin B complex consist of eight vitamin namely. तो जो विटामिन बी हैं वो एट विटामिन में कंसिस्ट किए जाते हैं, B one, B two, B three, B five, B six, seven और बी नाइन और बी ट्वेल्व। और vitamin B one is thiamine के नाम से भी जाना जाता है, विटामिन बी ट्वेल्व राइबोफ्लेविन के नाम से भी जाना जाता है, और vitamin B three is niacin के नाम से, और vitamin B five is pantothenic acid के नाम से, विटामिन बी सिक्स is साइट्रो आपका बायोटीन के नाम से, और folic acid and vitamin B twelve आपको साइनोकोबालामिन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि कौन से विटामिन को किस नाम से जाना जाता है, ये इंपॉर्टेंट है आपका। इस तरह के क्वेश्चंस एक ना एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा।
इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो आपका विटामिन बी सिक्स है, जो पिरिडॉक्सिन, बायोटीन या फोलिक एसिड, इसके तीन नाम है। तो आपको कोई, कोई भी एक नाम दे दिया जाएगा, जैसे बायोटीन के नाम से किस विटामिन को जाना जाता है, तो बी सिक्स आपका आंसर हो जाएगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके आप शॉर्ट नोट्स भी बना लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, fungi are plants that lack, option A है ऑक्सीजन, ऑप्शन बी है कार्बन डाइऑक्साइड या का, क्लोरोफिल या नन ऑफ these. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर सी, आपका क्लोरोफिल। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन भी आप देख सकते हैं। तो इसका एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। We know plants prepare their own food and so are known as autotrophs. तो ये जो प्लांट्स हैं ये अपना फूड है वो खुद बनाते हैं, तो इन्हें ऑटोट्रोप्स कहा जाता है। With the help of photosynthesis, तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया से अपना फूड खुद बनाते हैं। They make food in which they produce glucose, glucose produce करते हैं from carbon, carbon dioxide and sunlight. तो आपका कार्बन डाइऑक्साइड और सनलाइट से ग्लूकोज प्रोड्यूस करते हैं। Oxygen is release by plants which are further use by animal and other animals, human and other animals. तो जो ऑक्सीजन रिलीज की जाती है प्लांट्स के द्वारा, तो ह्यूमन और अदर एनिमल उससे यूज करते हैं। बट फंगी लैक क्लोरोफिल है, ये फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेट नहीं करता, भाग नहीं लेता, do not engage in photosynthesis. तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में फंगी लैक क्लोरो है, ये अपना पार्टिसिपेट नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, what makes a reptile a reptile.
ऑप्शन ए है cold blooded, warm blooded, non hearing या एग लाइंग। ऑप्शन करेक्ट आज होगा इसका egg laying, option number D. Explanation आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं reptile skins covered with hard dry scales and most reptiles lay eggs. Those animal which are cold blooded don't automatically maintain a constant body temperature. तो वो खुद ब खुद अपनी बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन नहीं कर सकते। They have to lay out their eggs in the sun to keep their body warm. तो उन्हें बाहर अपने जो अंडे होते हैं वो रखने होते हैं जिससे कि सन से उन्हें वार्म मिल सके, गर्मी मिल सके, अपने बॉडी वार्म से वो नहीं कर पाते हैं। तो they have to lay out their eggs in the sun to keep their body warm. तो बॉडी वो अपनी बॉडी को टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए अपने अंडे हैं वो बाहर रखते हैं वो। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, which blood vessels have the smallest diameter. तो कैपिलरीज या आर्टेरियोल्स, वेनल्स या लिम्फेटिक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका कैपिलरीज, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन की अगर बात करें, blood is carried through the body by blood vessels. तो ब्लड वेसल्स से जो ब्लड है पूरी बॉडी में वो कैरी किया जाता है। With the help of perfusion process capillary supply blood to the tissue. तो टिश्यू तक भी पहुंचाते हैं। The diameter of the capillary ranges from 5 से 10 माइक्रोमीटर की रेंज तक होता है जो आपकी कैपिलरी होती है उसकी। और डायमीटर ऑफ द आर्टरी तो उसकी अप्रोक्स 30 माइक्रोमीटर की उसकी डायमीटर होती है। तो आपकी कैपिलरी की जो रेंज होती है 5 से 10 माइक्रोमीटर होती है और जो आपकी आर्टरीज होती है उसकी अप्रोक्स 30 माइक्रोमीटर तक की उसकी रेंज होती है। तो दिए गए ऑप्शन में से सबसे छोटी जो ब्लड वेसल हो जाएगी वो आपकी कैपिलरी हो जाएगी इसमें, जिसकी 5 से 10 माइक्रोमीटर की ही रेंज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, which of the following is an airborne disease. तो डिजीज में से एक क्वेश्चन आपका जरूर पूछा जाएगा। ऑप्शन ए है measles, typhoid, pink eye and none of the above. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मीजल्स, ऑप्शन नंबर ए है जो एयरबोर्न डिजीज है। तो बाकी एयरबोर्न डिजीज कौन कौन सी है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। Airborne disease are the infection spread by airborne transmission including chicken pox, anthrax, influenza, measles, smallpox या क्रिप्टोकोकस। तो ये सारे के सारे हैं, ये एयरबोर्न डिजीज है। तो ये आप अच्छे से अपना शॉर्ट नोट ज़रूर बना लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, a yellow dust appears on the fingers whenever we touch the middle of a flower. These tiny yellow grains are one of the most precious substance in nature because they contain the secret of plant life. What is this dust called? तो इस डस्ट को क्या बोला जाता है? पोलन, स्पर्म, स्पोर या स्पोरोक्राइस्ट। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका pollen, option number A. Next question आपका, which organ of the body produce the fluid known as bile? Liver करता है, pancreas, gall bladder, kidney. Correct answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लीवर।
एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। Liver producer digestive fluid known as bile, तो ये एक पाचक रस होता है। Liver releases bile into gall bladder, a small pear shaped organ located just below your liver in the upper right side of your abdomen. तो ये जो लीवर के द्वारा है ये आपका बाइल जूस है, ये प्रोड्यूस किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, which of the following hormones is a steroid. तो दिए गए ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा हार्मोन्स है जो स्टेरॉइड है। आपका एस्ट्रोजन, ग्लूकोजन, इंसुलिन या ऑक्सीटोसिन। दिए गए में से आंसर देना आपको, करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका एस्ट्रोजन, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप इसका एक्सप्लेनेशन अच्छे से रीड कर सकते हैं। Steroid hormone is produced by three endocrine organs. These test produce testosterone, the ovaries produce estrogen and the adrenal cortex produce steroid hormone. तो ये तीन तरीके के जो हार्मोन है वो प्रोड्यूस किए जाते हैं एंडोक्राइन ऑर्गन्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which one of the following is not a function of the liver. तो दिए गए ऑप्शन में से कौन सा फंक्शन लीवर का नहीं है? Regulation of blood sugar, enzyme activation या डिटॉक्सिफिकेशन या रिप्रोडक्शन। करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा दोस्तों आपका रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन है वो आपका लीवर का फंक्शन नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, the liver is the body largest internal organ, it has many function in the body as it help in protein synthesis and blood clotting, manufacturing triglyceride and cholesterol, glycogen synthesis and bile production. तो बाइल जूस जैसे प्रोडक्शन का भी आपका पहले ही क्वेश्चन आया था, तो लीवर के द्वारा ये किया जा सकता है, ग्लाइकोजन सिंथेसिस का काम किया जाता है, या आपका जो ट्राइग्लिसराइड होते हैं उनका यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है। It also detoxifies chemicals and metabolism drugs also. Next question आपका, which of the following is are the main functions of lymphocytes. तो लिम्फोसाइट्स का मेन फंक्शन, मेन कार्य क्या होता है? Produce antibodies, produce antigens, produce white blood cells, या इसमें ऑप्शन आपका दिया गया है ओनली वन, ऑप्शन बी है सेकेंड एंड थर्ड, और आपका ऑप्शन सी है यहाँ पे। यहाँ पे ये तीन दिए गए हैं आपके कि एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करता है, एंटीजन्स या वाइट ब्लड सेल्स। तो इन तीनों में से कौन सा करता है? यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं कि ओनली वन करते हैं, both two and three, one and three या वन टू थ्री, तीनों ही काम आपके ये किए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका option number A, only one. तो एंटीबॉडीज़ को प्रोड्यूस किया जाता है आपका लिम्फोसाइट के द्वारा। एक्सप्लेनेशन अगर देखें आपका तो ग्लोब glucoglobulin are secreted by lymphocytes and are known as antibodies. These antibodies help the fight against pathogens that attack the body. Next question आपका, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो ये स्टेटमेंट दिए गए हैं, तो पहले आपको स्टेटमेंट देखना है, फिर इनमें से कौन सा करेक्ट है कौन सा नहीं है वो आपको आंसर देना है। First statement, insulin is a fat storage hormone that is release by the pancreas and regulate regulates metabolic आपका प्रोसेस।
नेक्स्ट है आपका melatonin is produced by the pineal gland in the brain which control sleep and wake cycles. Option इसमें यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ये देखिए only one, only two, both one and two, neither one और नाइदर टू। तो इसमें आपका सी करेक्ट हो जाएगा, बोथ वन एंड टू है, ये करेक्ट है। तो एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं। Insulin is a fat storage hormone that is release by the pancreas and regulate metabolic process. Melatonin is produced by the pineal gland in the brain which control sleep and wake cycles. तो दोस्तों इनमें से आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।